दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को CBI ने तिहाड़ जेल से गिरफ्तार किया है। दिल्ली शराब नीति मामले में सोमवार को तिहाड़ जेल में बंद सीएम arvind kejriwal से पूछताछ करने CBI की टीम पहुंची थी। CBI ने केजरीवाल से पूछताछ की और शराब नीति मामले से संबंधित उनका बयान भी दर्ज किया। अब CBI बुधवार को केजरीवाल को ट्रायल कोर्ट में पेश करेगी। वहीं कल ही सुप्रीम कोर्ट ने उनकी जमानत को लेकर के भी सुनवाई होनी है। केजरीवाल की CBI गिरफ्तारी को लेकर के आम आदमी पार्टी का भी बयान सामने आया। आप सांसद संजय सिंह ने कहा कि arvind kejriwal को सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिलने की पूरी संभावना है। इससे पहले भी केंद्र की बीजेपी सरकार ने CBI के साथ मिलकर के केजरीवाल के खिलाफ झूठा मुकदमा तैयार कर उन्हें गिरफ्तार करने की साजिश रची है। पूरा देश बीजेपी और केंद्र सरकार का अत्याचार और अन्याय देख रहा है। पूरा देश arvind kejriwal के साथ बीजेपी की ज्यादती के खिलाफ खड़ा है और एक साथ मिलकर के अन्याय के खिलाफ आवाज उठाएगा। बता दें कि दिल्ली हाईकोर्ट ने मंगलवार को शराब नीति से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में सीएम केजरीवाल को जमानत देने की निचली अदालत के फैसले को रोक लगा दी थी। ईडी ने केजरीवाल की जमानत के खिलाफ हाई कोर्ट में रुख किया था। वेकेशन जज सुधीर कुमार ने कहा कि निचली अदालत में ईडी द्वारा पेश किए गए सबूतों का सही आकलन करने में विफल रही और उसने आम आदमी पार्टी के नेता की जमानत याचिका पर फैसला करते समय विवेक का इस्तेमाल नहीं किया। हाई कोर्ट ने कहा कि जमानत आदेश को लेकर ईडी की आपत्तियों पर गंभीरता से विचार करने की जरूरत है, इसलिए विवादित आदेश के क्रियान्वयन पर रोक लगाई जाती है। सीएम arvind kejriwal की गिरफ्तारी से पहले आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने ऐसी आशंका जताई थी। उन्होंने कहा कि बीजेपी की केंद्र सरकार केजरीवाल के खिलाफ बड़ी साजिश कर रही है। केजरीवाल को CBI द्वारा फर्जी केस में गिरफ्तारी की साजिश रची जा रही है। केंद्र सरकार ने CBI के अधिकारियों के साथ बड़ी साजिश रची है। यह सब कुछ सीएम केजरीवाल की जमानत नहीं मिलने देने के लिए किया जा रहा है। इस बीच आम आदमी पार्टी ने मंगलवार को कहा कि सीएम arvind kejriwal को लोअर कोर्ट की ओर से दी गई जमानत पर हाई कोर्ट की ओर से लगाई गई अंतरिम रोक से सहमत नहीं है और इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देगी। दिल्ली हाई कोर्ट ने इससे पहले शराब घोटाले से जुड़े धन शोधन के मामले में केजरीवाल को अधीनस्थ अदालत की ओर से मिली जमानत पर रोक लगा दी थी। जस्टिस सुधीर कुमार जैन की वेकेशन बेंच ने कहा कि लोअर कोर्ट प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी की ओर से उसके समक्ष पेश तथ्यों को उचित तरीके से आकलन करने में नाकाम रहा और आप नेता की जमानत अर्जी पर विचार करने के दौरान अपने विवेक का इस्तेमाल नहीं किया। उन्होंने ये भी कहा कि लोअर कोर्ट को जांच एजेंसी को अपना पक्ष रखने के लिए पर्याप्त अवसर देना चाहिए था। हालांकि इस घटनाक्रम पर प्रतिक्रिया देते हुए आम आदमी पार्टी ने कहा कि वो सुप्रीम कोर्ट का रुख करेगी। पार्टी ने कहा, हम दिल्ली हाई कोर्ट के आदेश से सहमत नहीं हैं, हम इसे सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगे। लोअर कोर्ट ने पिछले हफ्ते 20 जून को सीएम केजरीवाल को जमानत दे दी थी और 1 लाख रुपए के निजी मुचलके पर रिहा करने का आदेश सुनाया था। हालांकि ईडी अगले दिन हाई कोर्ट चली गई और लोअर कोर्ट के आदेश को गलत और एकतरफा करार दिया, जिस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी। Video desk, Amar Ujala.com।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।